mesh rashi वालों को अपनी बातों में बहुत सारी विनम्रता लानी होगी, क्योंकि कोई भी अनजाने में कही हुई बात गलतफहमी पैदा कर सकती है। इसका एक बड़ा कारण यह भी है कि आप, आप हर चीज को लेकर असंतुष्ट होते चले जा रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? अचानक धन लाभ की इच्छा लेकर चलेंगे तो हो सकता है वो इच्छा पूरी हो जाए, पर उसके चलते कई तरह की मुश्किलें भी झेलनी पड़ सकती हैं। इसलिए इस बात को जान लेना भी जरूरी है कि लाभ किस दिशा से बन रहा है। क्या ना करें इस समय में, अपने मन में किसी के प्रति भी द्वेष ना पैदा करें। अगर पहले से आप ऐसा सोचकर चलेंगे कि लोग आपके खिलाफ हैं तो हालात को संभालने में मदद नहीं मिलेगी। इसलिए किसी भी छोटी बात को ज़रूरत से ज़्यादा आप बढ़ाते ना चले जाएं। रिश्तों में तकरार रहा है, पर हालात बहुत जल्द बदलने को हैं, इसलिए थोड़ा सा संयम बनाए रखने की भी ज़रूरत है। जिन लोगों के प्रति आपने अपने मन में अविश्वास का माहौल बनाया हुआ है, उनको भी बेहतर समझने का मौका मिल सकता है। सेहत की ओर इसलिए ध्यान देना होगा क्योंकि कोई भी छोटी बात बिगड़ सकती है। अगर कोई बीमारी से जुड़ी परेशानी वापस आ रही है तो और भी ज़्यादा सतर्क रहना होगा। किसी ऐसे स्थान पर जाने से बचें जहां पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो, ताकि किसी भी तरह के इन्फेक्शन से बचा जा सके। vrishabh rashi वालों का पढ़ाई में मन लगा हुआ है और उसके अच्छे नतीजे प्राप्त हुए हैं, पर इस अच्छाई को आगे भी बनाए रखने की ज़रूरत है ताकि काम और कारोबार को बढ़ावा मिल सके, आपका कैरियर बन सके या कारोबार से लाभ मिलना शुरू हो जाए तो ये फिर सही बात होगी। इस समय के प्रयास आपके लिए कारगर हो जाएंगे। क्या करना चाहिए इस समय में? लोगों से बातचीत करें ताकि आप उनकी बातों को समझ सकें, पर फैसले इस रूप से करें जिसमें आप अपनी क्षमताओं को समझ सकें। अपनी चादर उतनी ही फैलाएं जिसे आप संभाल सकें। क्या ना करें इस समय में, पढ़ाई को लेकर कोई ऐसा विकल्प ना बनाएं जिसे अंजाम देना मुश्किल हो जाए। अगर कोई दूर स्थान का विकल्प बना रहे हैं तो उसके बारे में एक बार फिर सोच लें, ताकि मन में बैठा हुआ कोई असमंजस आपको परेशान ना करता चला जाए। आपके लिए अचानक धन लाभ की संभावनाएं बन सकती हैं, पर वो अचानक काम और आपकी मेहनत से जुड़ा हुआ ज्यादा है, इसलिए किसी भी उपलब्धि को पाने के लिए किस तरह का प्रयास करना है यह समझना जरूरी है।
कोई प्यार का रिश्ता मजबूत है, पर आपके बनते बिगड़ते विचार उसमें परेशानियां पैदा कर सकते हैं। हो सकता है आपको अपनों की सहमति मिल रही हो, पर इस बात को समझ लें कि क्या वो सहमति किसी दबाव की वजह से है।
तो समझना जरूरी होता है कि कहीं दबाव के चलते तो लोग आपसे अग्री नहीं कर रहे हैं। लोग आपकी बात माने, खुशी खुशी माने, ये जरूरी है। और साथ ही आपको हमारी ये बात माननी है कि आप सबको यूं ही राशिफल के साथ रहना है। ढेर सारा प्यार आप हमें दे रहे हैं, हजारों ईमेल्स आप सबकी रोज आ रही हैं। हमें खुशी इस बात की है कि इतने कम वक्त में एक रिश्ता जो हमारा और आपका था, ये दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। अगर कोई भी सवाल, कोई भी समस्या, कोई भी उलझन है तो आईडी है rashifal at times group dot com, जिस पर आप अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं, खुद प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, वीडियो फॉर्मेट में अपना सवाल हमें भेज सकते हैं, साथ ही खुद प्रोग्राम में शामिल भी हो सकते हैं अपने सवाल के जरिए। तो आइए अब सवालों का ही रुख कर लेते हैं। हमारे सामने पहला सवाल है पारस आहूजा आपका। डेट ऑफ बर्थ है इनकी ज्योतिष गुरु चौबीस बारह उन्नीस सौ अठहत्तर, एक बजकर अड़तीस मिनट दोपहर में इनका जन्म हुआ है दिल्ली में। हेल्थ इश्यूज हैं बहुत ज़्यादा, स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें हैं तीन साल से, और साथ ही साथ फाइनेंशियल कंडीशन भी परेशान कर रही है। स्वास्थ्य कब तक ठीक होगा, आर्थिक स्थिति कब तक सुधरेगी?
पारस, आपकी कुंडली है जी मेष लगन की और कन्या राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है जी शनि की और अंतर्दशा चल रही है बुध की सितंबर 2023 तक। आपने लिखा कि सेहत से जुड़ी समस्या है, लेकिन क्या समस्या है ये आपने लिखा नहीं है स्पष्ट रूप से। जबकि आपकी कुंडली ये कहती है कि आप हर चीज़ को बहुत ज़्यादा सोचते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा ही परेशान होते चले जाते हैं। तो देखिए, इलाज भी कराना होगा, थोड़ा सा जागरूकता भी होनी चाहिए, खान पान पे भी थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि पेट से जुड़ी भी समस्याएं, इंडाइजेशन इत्यादि हो सकता है। आपने अपनी आर्थिक स्थिति के बारे में पूछा तो आपकी कुंडली कहती है कि बोझ भी है और प्लानिंग की भी कमी है, और शायद इसी वजह से कर्ज से जुड़ी हुई भी परेशानियां हो सकती हैं। तो बहुत ज़्यादा नियमित रहने की ज़रूरत है देखिए, और कर्ज लेना एक आदत बन जाती है, इस आदत से दूर रहना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा।
तो हमें उम्मीद है कि अगर आप ज्योतिष गुरु के इन टिप्स पर चलेंगे, थोड़ा सा सब्र रखेंगे, थोड़ा सा ख्याल रखेंगे अपना, ज़रूर आप इस मुश्किल वक्त से बहुत जल्द बाहर आ पाएंगे। खैर, हम हैं आपके साथ हर रोज़ किसी भी मुश्किल से आपको बाहर निकालने के लिए। राशिफल के साथ रहिए और भूल जाइए ज़िंदगी की जितनी भी टेंशन्स हैं, आपकी टेंशन्स हमारी टेंशन्स हैं, तो साथ रहिएगा, हम उस टेंशन से विजय ज़रूर प्राप्त करेंगे बहुत जल्द। ज्योतिष गुरु आगे बढ़ लेते हैं। अगली राशि है मिथुन और कर्क। तो मिथुन और कर्क राशि आपके लिए देखते हैं आज कैसे कैसे पल आपके सामने आएंगे और आप कितने तैयार हैं जिंदगी के अलग अलग पहलुओं के हिसाब से। आर्थिक स्थिति यानी धन संपत्ति कैसी रहेगी, सेहत कैसी रहेगी, करियर कारोबार पर किन किन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है, सेहत में क्या खास बात है। तो आपकी प्लानिंग हमारी जिम्मेदारी है, उस प्लानिंग पर चलना आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि आपकी जिंदगी बेहतर बने यही हमारी कोशिश है।
mithun rashi वालों के मन में सुकून इसलिए है क्योंकि आप अपनों का ख्याल रख पा रहे हैं और कोई अच्छा निवेश करना भी चाह रहे हैं। इस सुकून का अच्छा असर यह है कि रिश्तों में हर तरह का सुख बना हुआ है। काम और कारोबार में भी आप वक्त लगा पा रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? किसी भी ऐसे विकल्प से बचना होगा जिसके पीछे कोई नुकसान छुपा हुआ हो, इसलिए अपने हालात का सही रूप से जायजा भी लेना होगा। कोई भी नुकसान आपकी अच्छी भली मेहनत पर बुरा असर डाल सकता है। क्या ना करें इस समय में? निजी जीवन में बनते हुए सुख की वजह से आप आलसी ना होते चले जाएं। आप इस बात की अहमियत को समझें कि आपको ये समय मेहनत करवा रहा है। अपने साथी सहयोगियों की आलोचना को इतना न बढ़ने दें कि आपके लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएं। किसी प्रॉपर्टी में निवेश करने का विचार बना रहा है आपके मन में, और अगर आप ऐसा नहीं कर पाए हैं तो अब आपकी प्राथमिकताएं बदलती चली जा रही हैं। आपको इस बात का आभास हो रहा है कि आपको अपनों के लिए अभी भी बहुत कुछ करना है और हो सकता है उस निवेश के प्रति आपके विचार फिर से बनते चले जाएं। रिश्ते संभले हुए हैं पर कुछ भी अंजाम देना आसान नहीं है, इसलिए हर कदम ध्यानपूर्वक उठाना होगा। पैसे से जुड़े फैसले भी इस रूप से लेने होंगे ताकि रिश्तों के प्रति बनती हुई और बढ़ती हुई ज़रूरतों को आप पूरा भी कर सकें। कर्क राशि वाले कोशिश करेंगे तो अपनों के लिए आप बहुत कुछ कर भी पाएंगे और उनके प्रति जो मन में असमंजस रहा है उसे भी दूर करने में मदद मिलती चली जाएगी। समर्पण बनाए रखना ही इस समय का मूल मंत्र होगा आपके लिए। क्या करना चाहिए इस समय में? लाभ भरी स्थिति बनी हुई है। जिन चीज़ों के प्रति आपके मन में अविश्वास रहा है उन चीज़ों से भी आपको अच्छे परिणाम ही मिल रहे हैं, इसलिए आपकी समृद्धि में बढ़ावा हो रहा है। क्या ना करें इस समय में? रोज़मर्रा के खर्चों को इतना ना बढ़ने दें कि हालात बेकाबू होते चले जाएं। अगर ज़िंदगी में कड़ी मेहनत काम करती है तो अनुशासन भी उतना ही काम करता है। आर्थिक स्थिति ठीक रही है पर इस समय की ज़रूरतों को ज़्यादा समझना होगा। आपकी प्राथमिकताएं बदल रही हैं, इसलिए बढ़ते हुए खर्चों पर भी नज़र रखने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आर्थिक स्थिति भी संभली रहे। कोई प्यार का रिश्ता अपनी ही अहमियत दिखा रहा है, पर ऐसा लगता है जैसे आप रिश्तों को भी लाभ की नज़र से ही देख रहे हैं और कुछ भी करने से पहले और लाभ और हानि के द्वंद्व में फंसे हुए हैं, जिसे दूर करने की ज़रूरत है।